जय हिंद प्यारे बच्चों, आप लोगों के लिए एक और क्वेश्चन, एक और वीडियो जो आपके NDA Exam से पहले आपके लिए बेनिफिशियल है। बच्चों के कमेंट्स में, लाइव क्लासेस में, मैसेजेस में रहता है, मैम नेगेटिव मार्किंग से कैसे बचें, हम क्वेश्चन तो 70 कर दे रहे हैं, हम क्वेश्चन तो 80 कर दे रहे हैं, हमारे गलत बहुत ज़्यादा हो जा रहे हैं, तो नेगेटिव चले जा रहे हैं, इससे कैसे बचा जाए। तो ये इससे बचने का केवल और केवल एक तरीका है, आपकी तैयारी। नेगेटिव मार्किंग से केवल और केवल वो बच्चा बच सकता है जिसने पिछले 4-5 महीने लग कर तैयारी करी है। उसके कंसेप्ट्स जितने स्ट्रांग होंगे, उसने जितने ज्यादा बार चैप्टर्स का रिवीजन कर रखा होगा, वो नेगेटिव मार्किंग से बड़ी आसानी से बच जाएगा। देखिए, सबसे पहले ना आप पेपर का पैटर्न समझिए, आपको खुद समझ में आएगा नेगेटिव मार्किंग से बचा जा सकता है। भाई अगर मैं मैथ्स के पेपर की बात करती हूँ, आपके मैथ्स में टोटल 120 क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है भाई। इन 120 क्वेश्चन में 5 से 10 क्वेश्चन तो सबसे पहले वो होते हैं जो आपको हवा ही नहीं लगने देंगे, कैसे होंगे क्या होंगे बिल्कुल ही स्किप कर सकते हैं। वहीं पर इन 120 में से 60 क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिसको हर एक बच्चा अटेम्प्ट कर सकता है, हर एक बच्चा अटेम्प्ट कर सकता है। किसी भी साल का पेपर उठा के देख लो। अब मैं पेपर का डिस्ट्रीब्यूशन आपको बता रही हूँ, ठीक है। यहीं पर अगर आप आते हैं तो 20 से 30 क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो थोड़े से टाइम कंज्यूमिंग होते हैं, कैलकुलेशन उसमें हो सकता है लेंदी जा सकती है, बच्चा उस वजह से छोड़ देता है। और वहीं पर अगर हम आ जाएं तो लगभग लगभग 10 से 20 क्वेश्चन, 10 से 20 क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो वाकई काफी ट्रिकी होंगे। यहाँ पर मैंने कहा है टाइम कंज्यूमिंग और इधर कहा है ट्रिकी, दोनों में मतलब में फर्क है। बच्चे कुछ सोचते हैं क्या फर्क है, टाइम कंज्यूमिंग आसान लेकिन स्टेप्स बहुत लेंदी जा रहे हैं, लंबा करना पड़ रहा है। ट्रिकी जिसमें कोई ना कोई ट्रिक लग रही है, कोई ना कोई एक ऐसी इंफॉर्मेशन मिस हो रही है, बस वो मिल जाए तो आंसर तुरंत आ जाए। बहरहाल हम यहाँ नेगेटिव मार्किंग की बात कर रहे हैं। सो नेगेटिव मार्किंग से बचने का तरीका, सबसे पहले इन 60 क्वेश्चन को आइडेंटिफाई करो। ये 60 क्वेश्चन आपको कहाँ पर मिलने वाले हैं। एक्चुअल में होता क्या है, जब आप लोग पेपर देने बैठते हैं या जब हम स्टूडेंट्स थे, हम बैठते थे पेपर देने, हम कर रहे हैं, अगर कहीं भी दो लगातार पेज ऐसे आ गए जहां मेरे से एक भी सवाल नहीं हो पा रहा है, तो मेरे ऊपर वो प्रेशर बिल्ड होना स्टार्ट हो जाता है। और प्रेशर बिल्ड होने के चक्कर में कहीं ना कहीं मैं सिली सिली मिस्टेक करना शुरू कर देता हूं। ये हर बच्चे के साथ होता है, आप देखिएगा। तो वो प्रेशर नहीं बिल्ड होने देना है हमें। हमें सबसे पहले इन 60 क्वेश्चंस को टारगेट करना है। अब ये टारगेट कैसे होंगे, तो इस पर आपके लिए एक वीडियो मैं पहले ही बना चुकी हूँ, how to attempt NDA maths paper, उसे जाकर देखिएगा, जहां पर मैंने आपको क्रॉस की अप्रोच, राइट की अप्रोच और सर्कल की अप्रोच सिखाई है। तो ये 60 क्वेश्चन वो राइट की अप्रोच वाले हैं।
क्रॉस की अप्रोच वाले ये क्वेश्चन है, हवा नहीं लगने दे रहे, काट दो, पहचान लो। लेकिन ये सब होगा कब? जब बच्चे ने पहले टाइम उस पेपर को पढ़ने में दिया हो। ये मत कर देना पेपर आया, पहला क्वेश्चन सॉल्व करा हो गया ठीक, दूसरा सॉल्व करा हो गया ठीक, तीसरा नहीं हुआ लगा दिया उस पर चार मिनट, चौथा नहीं हुआ चार मिनट, पांचवा नहीं हुआ चार मिनट, फिर जा रहे हो छठे पर। अरे आपका अपना कोई स्ट्रॉन्ग पार्ट होगा, कोई अपना वीक पार्ट होगा। जो वीक पार्ट है या जो चैप्टर है आप छोड़ के जा रहे हो या जिसके सवाल आपके कभी सही होते ही नहीं है, उन क्वेश्चन को पहले ही कट कर दो ना, वो मुझे करने ही नहीं है। आपको इन साठ क्वेश्चन पे हिट करना है, ये अच्छे हो गए। उसके बाद जो ये थे बीस से तीस कैलकुलेटिव थे, इन पे जाओ अगर आपके पास टाइम बचता है तो। ये तो है भाई मैथ्स की स्ट्रैटेजी। अब बात आती है आपके पास कि मैम एक बार गैट के बारे में और बता दो, गैट में क्या करें। देखो गैट में क्या होता है ना, अगर गैट में किसी बच्चे का कोई क्वेश्चन गलत हो रहा है तो उसके दो कारण हैं। या तो पहला कारण है कि वो तुक्का लगा रहा है, उसे कुछ लॉजिक ही नहीं पता था, जस्ट अक्कड़ बक्कड़ कर रहा है, ठीक है। और दूसरा कारण जो मेरी नजर में सबसे ज्यादा आता है वो है ओवर थिंकिंग। ओवर थिंकिंग की वजह से गैट में क्वेश्चन गलत होते हैं। चाहे इंग्लिश में आ जाइए आप एंटोनिम सिनोनिम मीडियम पे, या ज्योग्राफी में आ जाइए आप कंसेप्ट पर, जब आप क्वेश्चन पढ़ते हैं, पढ़ते ही दिमाग में जो थॉट क्लिक होती है, पहली थॉट लगभग आप आंसर के पास पहुंच चुके होते हैं। जब आप उस क्वेश्चन को दोबारा पढ़ते हो, क्योंकि गैट में टाइम ज्यादा मिल जाता है बच्चों को, फिर दोबारा पढ़ो, जितनी बार पढ़ोगे उतनी बार अलग अलग थॉट्स आती हैं और आपका चांस रहता है आंसर गलत होने का। सो, गैट के पेपर में अगर आप नेगेटिव मार्किंग से बचना चाहते हो इंग्लिश में, ज्योग्राफी में या आप साइंस में, तो प्लीज इस ओवर थिंकिंग को अवॉइड करना। सवाल पढ़ना, पहली बार में जो ओपिनियन आ रहा है, दिमाग में जो कंसेप्ट आ रहा है उसको टिक कर देना। और गैट में भी 150 में से 80 क्वेश्चंस तक हर कोई इजीली अटेम्प्ट कर सकता है। भाई अगर हम बात इसका डिस्ट्रीब्यूशन करें, 30 क्वेश्चन इंग्लिश में जा सकते हो, यहीं पर जाएं तो अप्रोक्सीमेटली 25 टू 30 बच्चा साइंस कर सकता है। मैथ्स वाले स्टूडेंट के लिए मैं मानती हूँ जीएस थोड़ा सा टफ पार्ट पड़ता है, तो भी आप यहाँ पर देखेंगे कम से कम कम से कम 15 से 20 तो आप यहाँ भी कर ही सकते हो जीएस में। तो ये 80 सवाल आप आसानी से स्कोर कर सकते हो। बहुत ज्यादा प्रेशर अपने ऊपर बिल्ड मत करना कि मुझे 150 में से 120 सवाल करने हैं, मैथ्स में मुझे 120 में से 100 सवाल करने हैं, वो आपकी नेगेटिव मार्किंग कराएगी। और आपको नेगेटिव मार्किंग से बचना है, एक्यूरेसी में जाना है। स्कोर आपको दिख चुका है सेफेस्ट, इस पॉलिसी पर आप जाइए, इसे आप फॉलो कीजिए, पेपर डैम श्योर निकल के रहेगा। तो ये वीडियो अगर आपके लिए बेनिफिशियल हो, इसको एग्जाम में अप्लाई कीजिए एंड फटाफट से मुझे न्यूज दीजिएगा चार तारीख में कि मैम फोड़ डाला पेपर। तब तक के लिए ऑल द बेस्ट, जय हिंद।